नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UP TGT 2022 इतिहास प्रैक्टिस सेट एक सौ तिरानवे में परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग और भी प्रैक्टिस सेट यानी एक सौ बानवे तक इसका देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UP TGT इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। तो पिछले एक सौ बानवे प्रैक्टिस सेट भी आप लोग देख सकते हैं UP TGT इतिहास के। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें, निम्नलिखित में से किस वैष्णव संत का जन्म वाराणसी में हुआ था? वल्लभाचार्य, चैतन्य, रामानंद, नामदेव। तो किस वैष्णव संत का जन्म जो है वाराणसी में हुआ था? इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा, वल्लभाचार्य का। तो ये वैष्णव संप्रदाय के एक प्रसिद्ध संत थे वल्लभाचार्य, और इनका जन्म जो है बनारस में चौदह सौ उन्यासी ईस्वी में हुआ था। और प्रारंभ में ये जो है विजयनगर शासक कृष्णदेव राय के संरक्षक प्राप्त थे। क्वेश्चन नंबर दो है, शेख निजामुद्दीन औलिया किस सूफी संप्रदाय से संबंधित थे? चिश्ती, कादरी, सुहरावर्दी या सत्तारी? निजामुद्दीन औलिया, तो ये थे चिश्ती संप्रदाय से। इसका राइट आंसर ए होगा इसमें, चिश्ती संप्रदाय। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित संतों में से किसे उसके अनुयायी विष्णु का अवतार मानते थे? रामानुज को, वल्लभाचार्य को, रामानंद को या चैतन्य को? तो कौन से संत हैं जिसे उनके अनुयायी विष्णु का अवतार मानते थे? तो संत का नाम है चैतन्य। डी इसमें सही होगा आपका, चैतन्य। तो चैतन्य जो है भक्ति आंदोलन के महानतम संत माने जाते थे और उनका प्रभाव इतना गहरा और अस्थायी था कि उनके अनुयायी उन्हें कृष्ण और विष्णु का अवतार मानने लगे थे। तो वे थे चैतन्य। क्वेश्चन नंबर चार है, दिल्ली सल्तनत का प्रथम वैधानिक सुल्तान कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, मोहम्मद गोरी या बलबन? तो दिल्ली सल्तनत का प्रथम वैधानिक यहाँ पर पूछा है, तो इस सुल्तान था इल्तुतमिश।
वैधानिक का मतलब बगदाद के खलीफा से खिलहत प्राप्त हुआ था बारह सौ उनतीस ईस्वी में इल्तुतमिश को, और वैधानिक प्रथम सुल्तान माना जाता है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से किसने रामायण का बांग्ला रूपांतरण प्रस्तुत किया था? रामायण का बांग्ला रूपांतरण प्रस्तुत किया था विद्यापति, कृतिवास, मालाधर बसु या चंडीदास। तो किसने जो है बंगाल का, रामायण का बांग्ला रूपांतरण किया गया था, किसके द्वारा? तो ये किया गया था कृतिवास के द्वारा। रामायण का बांग्ला अनुवाद कृतिवास ने किया था, जिसे बंगाल का बाइबिल भी कहा जाता है इसको। और कृतिवास बंगाल के शासक थे जिनका नाम था बारबक शाह के दरबार में निवास करते थे। क्वेश्चन नंबर छः है, मुगल साम्राज्य में कारखानों के संबंध में अपना विचार देना इसमें, और कौन सा कूट इसमें सही होगा आपको बताना है। दिया है इसमें, वे उचित मूल्य पर राजकीय आवश्यकताओं की पूर्ति करते थे, वे विभिन्न उद्योगों को प्रोत्साहन देते थे, वे कारीगरों को बेहतर नमूना प्रदान करते थे, वे सामान्य जन की आवश्यकताओं की पूर्ति करते थे, वे बिना किसी राजकीय सहायता से संचालित होते थे। देखिए इसमें जो है आपका आंसर पहला, दूसरा, तीसरा सही है, ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा। इसके अलावा चौथा और पांचवा इसमें कथन गलत है। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर अकबर ने इबादत खाना का निर्माण किया था? कौन सा स्थान है जिस पर अकबर ने इबादत खाना का निर्माण किया था? ये आगरा है, अगर नहीं है, आगरा, सिकंदरा, दिल्ली, फतेहपुर सीकरी। इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, फतेहपुर सीकरी में। तो अकबर को जो है इस्लाम धर्म के बारे में अधिक ज्ञान प्राप्त करने की लालसा थी, तो अकबर ने जो है पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में जो है फतेहपुर सीकरी में इबादत खाने का निर्माण किया था और इस्लाम धर्म के सिद्धांतों पर वाद विवाद करने के लिए सभी विद्वानों को उसमें आमंत्रित किया, किया जाता था इबादत खाने में। और बाद में हिंदू, जैन, पारसी, ईसाई सभी धर्मों विद्वानों इबादत खाने में आने, आने की आज्ञा देते थे। शुरू में इस्लाम था, इसके बाद में सभी धर्मों को। क्वेश्चन नंबर आठ है, अकबर ने कविप्रिय की उपाधि से विभूषित किया था। तो किसको जो है अकबर ने कविप्रिय की उपाधि से विभूषित किया था? अब्दुल रहीम खान खाना, राजा मान सिंह, राजा बीरबल को या राजा टोडरमल को? तो इसमें आपका राइट आंसर सी सही होगा, राजा बीरबल को। अकबर ने किसे कविप्रिय की उपाधि से विभूषित किया था? राजा बीरबल को। सी इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि जो मुगल सम्राट जो अकबर था हिंदी साहित्य में अत्यधिक, अत्यधिक दिलचस्पी रखता था और उसका प्रसिद्ध जो कवि था बीरबल को उसने जो है कविप्रिय की उपाधि दिया था। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्नलिखित में से कौन सी जागीर स्थानांतरित नहीं की जा सकती? कौन सी जागीर जो है स्थानांतरित नहीं की जा सकती?
खिदमत जागीर, वतन जागीर, मलकियत जागीर या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, वतन जागीर। तो वतन जागीर जो है स्थानांतरित नहीं की जा सकती। क्वेश्चन नंबर दस है, सुप्रसिद्ध कोहिनूर शाहजहां को भेंट किया। सुप्रसिद्ध कोहिनूर शाहजहां को किसने भेंट किया था? असद खान ने, मीर जुमला ने या मोहम्मद अमीन ने या सादुल्ला खान ने? सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा शाहजहां को किसने भेंट किया था? तो ये भेंट किया गया था मीर जुमला ने। इसका राइट आंसर बी सही होगा इसमें, मीर जुमला ने। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, जिस चित्रकार ने तुजुक जहांगीरी के मुख्य पृष्ठ के लिए चित्र बनाया उसका नाम था, तो उसका नाम क्या था? उस्ताद मंसूर, फारूक बेग या अबुल हसन या आका रिजा। इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा, सी अबुल हसन। तो तुजुक जहांगीरी के मुख्य पृष्ठ का चित्र किसके द्वारा बनाया गया था? अबुल हसन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर बारह है, खफी खां को मुंतखब उल लुबाब की रचना गुप्त रूप से करनी पड़ी क्योंकि क्योंकि उसने दिया गया वृत्तांत राजद्रोहात्मक था, या इसमें कुछ अंश औरंगजेब की नीतियों के विरुद्ध थी, या औरंगजेब इतिहास लेखन के विरुद्ध था, या उसने फारसी भाषा में लिखा था। तो इसमें आपका राइट आंसर सी सही होगा, औरंगजेब इतिहास लेखन के विरुद्ध था, इसलिए जो है खफी खां ने मुंतखब उल लुबाब की रचना जो है गुप्त रूप से की थी। क्वेश्चन नंबर तेरह है, मनसबदारी संस्था क्या थी? आनुवंशिक थी, नामांकन द्वारा थी, या चयन या भर्ती द्वारा थी, या शासकीय नियुक्ति द्वारा थी? मनसबदारी संस्था जो है एक प्रकार से शासकीय नियुक्ति द्वारा होती थी, यानी कि मुगलों की जो सैनिक व्यवस्था थी इसमें प्रमुख व्यवस्था क्या थी? मनसबदारी व्यवस्था थी, जिसे अकबर ने आरंभ किया था। और मनसबदारी संस्था जो है शासकीय नियुक्ति द्वारा होती थी। मनसबदारों की नियुक्ति पदोन्नति का कोई निश्चित नियम नहीं था हालांकि, लेकिन शासकों द्वारा नियुक्ति की जाती थी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, जिस मुगल सम्राट ने फारसी में आत्मकथा लिखी उसका नाम था? अकबर ने, औरंगजेब ने, जहांगीर ने या शाहजहां ने? तो कौन सा मुगल सम्राट था जो फारसी में अपनी आत्मकथा लिखा था? तो वो था जहांगीर। सी इसका राइट आंसर होगा जहांगीर। जहांगीर की जीवन गाथा जो है तुजुके जहांगीरी फारसी में लिखा गया था और सात वर्षों में स्वयं द्वारा उसके लिखा गया, सात वर्ष समय लगा था लिखने में इसको।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, प्रथम अंग्रेजी फैक्ट्री स्थापित हुई थी कहाँ पर? सूरत, मछलीपट्टनम, हुगली, मद्रास। तो प्रथम अंग्रेजी फैक्ट्री स्थापित हुई थी कहाँ पर? सूरत में। कब? 1608 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 16 है, निम्नलिखित में से कौन यूरोपवासी सर्वप्रथम भारत आए थे? ब्रिटिश, पुर्तगाली, डच या स्पेनिश? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, पुर्तगाली, चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 17 है, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने द्वितीय सिकंदर का विरुद्ध धारण किया था? तो कौन सा सुल्तान था जिसने द्वितीय सिकंदर का विरुद्ध धारण किया था? बलबन, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी या फिरोज शाह तुगलक। इसमें आपका राइट आंसर सी होगा, अलाउद्दीन खिलजी। क्वेश्चन नंबर 18 है, बलबन अपने किसका वंशज मानता है? बलबन जो है अपने को जो है किसका वंशज मानता है? चंगेज खां का, महमूद गजनी का, अब्बासी खलीफा का या अफरासियाब का? इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, अफरासियाब का। क्वेश्चन नंबर 19 है, वह कौन सा शासक था जिसने एक सैनिक को निरीक्षक लिपिक को घूस देने के लिए सोने का एक सिक्का दिया था? नसरुद्दीन महमूद, जलालुद्दीन खिलजी, कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी या फिरोज तुगलक? इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, फिरोज तुगलक ने। क्वेश्चन नंबर 20 है और अंतिम क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के प्रभुत्व काल में निम्नलिखित में से किस टीका की रचना हुई थी? यह है मनुस्मृति पर मेधा तिथि की टीका, या नारद स्मृति पर असहाय की टीका, या पराशर स्मृति पर माधव की टीका, या याज्ञवल्क्य स्मृति और विज्ञानेश्वर की टीका। तो ये हुई थी इसमें पराशर स्मृति पर माधव की टीका, सी इसमें राइट आंसर होगा। तो ये था क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।